इतनी खुशी इतनी खुशी।
Tu Jhoothi Main Makkaar film starring Ranbir Kapoor and Shraddha Kapoor हो गई है थिएटर में रिलीज, जो एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, यानी शॉर्ट में बोले तो रोम कॉम, जो बेसिक लंबी फिल्म है। एंड सच कहूं तो बहुत दिनों से बॉलीवुड से कोई अच्छी रोमांटिक कॉमेडी फिल्म नहीं आई थी। तो कैसी है ये मूवी, आइए सीधा बात करते हैं। फिल्म की स्टोरी है दो ऐसे लोगों की जिसमें से एक यानी मिकी ब्रेकअप करवाता है with the help of his friend, but जो करवाता है ब्रेकअप वही कर बैठता है एक लड़की से मेकअप, यानी प्यार, वो भी सच्चा वाला। और स्टोरी में ट्विस्ट तब आता है जब खुद का ही ब्रेकअप करने की बारी आती है। आगे क्या होता है वो आपको को देख के अच्छा लगता है। ये जितनी ज्यादा रोमांटिक कॉमेडी मूवी है, या आपको अगर लगता होगा कि ये यंग जनरेशन को ध्यान में रखकर ही बनाई गई मूवी है, तो ना, ये मूवी धीरे धीरे करके फैमिली ड्रामा में कब बदल जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। अब यहाँ हीरोइन हीरो को यस बोलती है कि नो, ये तो आपको फिल्म में ही देखने को मिले। मूवी ऑलमोस्ट पौने तीन घंटे की है एंड फर्स्ट हाफ में वो फील भी होता है कि हाँ मैं कोई लंबी मूवी देखने बैठा हूँ, पर जैसे ही इसका इंटरवल आता है फिल्म अपना गियर चेंज करके सीधा फिफ्थ गियर में चलने लगती है और एक दो ट्विस्ट के साथ वो और भी ज्यादा अच्छे लगने लगती है।
Bassi, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor and Bikini. अब देखो यार, ranbir kapoor फुल ऑन छावा दिखता है एंड उसके डांस एंड गाने स्पेशली फायर दिखते थे। इनफैक्ट फिल्म में मोनोलॉग्स बड़े बड़े हैं, लेकिन सुनने में इतना मजा ही नहीं देता क्योंकि अच्छा लिखा ही नहीं गया है। यहां पर सिर्फ क्लाइमेक्स में मोनोलॉग आपको तगड़े लगते हैं, इमोशनल भी करते हैं अंदर तक, प्लस हंसाता भी है। फर्स्ट हाफ में गाने हैं, हलचल है, लेकिन वो एक फन था ना, वो मिसिंग था। लेकिन सेकेंड हाफ में जब फन आता है तो लॉजिक चला जाता है पिक्चर का, क्योंकि यार मैं ज्यादा स्पॉइलर नहीं दूंगा। आप सोचो ranbir kapoor फोन पे श्रद्धा कपूर की आवाज नहीं पहचान पा रहे, श्रद्धा कपूर ranbir kapoor का फोन पे आवाज नहीं पहचान पा रही। मतलब लगता है ये लोग ने होली में ना नाक से क्वार्टर ढकेल लिया यार। मतलब ये भी क्या था यार, पब्लिक हंस रही थी थिएटर में। देखो luv ranjan की फिल्म है तो उन्होंने इस टाइम के हिसाब से modern love story, modern problem दिखाने की कोशिश की है, लेकिन।
ऐसा डायरेक्टर जिसको तालियों के साथ एकदम फ्री बहुत सारी गालियां भी पड़ती हैं। अपने luv ranjan साहब ये बनाते हैं काफी कलरफुल टाइप का सिनेमा, एकदम रंगीन फुल इमोशंस वाला। Tu jhoothi main makkar फिल्म को लेकर शोर कुछ ज्यादा नहीं है, लेकिन क्या पता ये आगे आने वाले तूफान से पहले की शांति तो नहीं। कहानी बस यही काम है अपने लव गुरु का, नॉइज कंट्रोल, शोर शराबा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। लड़का हो या लड़की, खुद इनके क्लाइंट के सामने हाथ पैर जोड़कर बोलेगा बेबी सोना चलो ब्रेकअप कर लेते हैं यार। बट बात जब खुद पे आती है तो अपने लव गुरु एकदम गहरे प्यार में है सुंदर सुशील मॉडर्न जवान लड़की के साथ। आपकी तरह ये लफंगो टाइप का प्यार नहीं है इनका, चोरी चुप के जमाने से दूर चल हट। लेकिन अचानक से वक्त बदलता है, जज्बात बदल जाते हैं। जब लव गुरु के फोन पे घंटी बजती है और दूसरी तरफ एक जानी पहचानी आवाज सुनाई देती है। क्यों घुस गया ना रोमांस के अंदर थ्रिल सस्पेंस मिस्ट्री, अरे आगे तो इसमें एक्शन भी होगा, पूरा वॉर लड़ा जाएगा, हाथ पैर से नहीं दिमाग से। देखो बॉस, आजकल जमाना है मास सिनेमा का, हर तरफ लार्जर देन लाइफ टाइप की movies बन रही हैं। ये फिल्म को देखकर आपको लग रहा होगा ये कहानी मॉडर्न जमाने की है साहब, इसमें कहाँ वो अंजलि राहुल वाला इश्क मोहब्बत रोमांस देखने को मिलेगा। लेकिन अंदर से ये फिल्म पूरी तरह इमोशंस और फीलिंग्स पे डिपेंड करती है, यहाँ तक कि एक तगड़ा वाला मैसेज देने की भी कोशिश की गई। फर्स्ट हाफ में आपको फिल्म थोड़ी अजीब सी लग सकती है क्योंकि वहां पे वो kartik aaryan स्टाइल में कुछ ज्यादा ही जबरदस्ती की डायलॉग बाजी घुसाई गई है।